दोस्तों, RAJNI ELECTRONICS में आपका स्वागत है। बहुत दिनों से हम लोगों ने कोई वीडियो नहीं डाला, इस इसलिए कि सीज़न था, गर्मी का टाइम था और लगन की वजह से। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। अमेज ए एन पंद्रह सौ पचहत्तर और LIVFAST F C S सोलह पच्चीस SINE WAVE, दोनों में क्या डिफरेंस है ये मैं आपको आज बताऊंगा। और बैटरी है livfast की दो सौ तीस ए एच साठ मंथ और अमेज की है आपको छाछठ मंथ दो सौ बीस ए एच, जो कि दोनों ही अपने आप में बेहतरीन प्रोडक्ट हैं। और ब्रांड एम्बेसडर भी आप लोग देख रहे हैं विराट कोहली और महेंद्र सिंह धोनी, जैसे आईपीएल मैच चल रहा हो इन लोगों का, चेन्नई और आरसीबी का। आइए हम लोग देखते हैं क्या खासियत है इसकी। ये है faster charging at low voltage, four type battery selector switch, और ये है आपको pure sine wave fast charging noiseless operation. तो हम लोग इसको अनबॉक्स करते हैं और इसकी क्या खूबी है और क्या इसकी विशेषताएं हैं, कितनी बैकअप देगी, कितना लोड लेगा, जो दोनों इन्वर्टर का कंपैरिजन करके मैं आपको बता रहा हूं। तो चलिए हम लोग इसको अनबॉक्स करते हैं। तो देखिए दोनों का मॉडल्स भी काफ़ी खूबसूरत है। इसमें ग्रे के साथ साथ ऑरेंज देने की वजह से थोड़ा सा अट्रैक्टिव लुक लग रहा है। और वही अमेज में जो है आपको ब्लैक पे ग्रे और ग्रीन दोनों का जो है कॉम्बिनेशन है। तो आइए आपको एक चीज़ और दिखा देते हैं कि पीछे इसका क्या है। यहाँ पे ऑन ऑफ स्विच दिया हुआ है दोनों ही इन्वर्टर का, और जो है आपको पीछे मैं दिखा देता हूँ इसकी क्या विशेषताएं हैं। तो ये रहा आपको livfast और ये अमेज। इसमें पीछे में आपको तीन स्विच इसमें दिया हुआ है, रेगुलेटेड और अनरेगुलेटेड का। रेगुलेटेड का मतलब हो गया कि आपको 180 से लेकर के 220 वोल्ट तक अगर बिजली रहेगी तो ये चार्ज करेगा, अगर 180 से नीचे रहेगा तो आपको ये चार्ज नहीं करेगा। अनरेगुलेटेड मोड में आपको 100 वोल्ट से लेकर के 260 वोल्ट तक ये चार्ज करेगा। और आपको ये बैटरी की वायर वगैरह हो गई और यहाँ से आउटपुट आएगा। और यहाँ जो है रीसेट स्विच दे दिया है, शॉर्ट सर्किट अगर कहीं होता है तो। यहाँ फैन दे दिया हीटिंग के लिए। ये जो है आपको लोड लेगा 1260 वाट, 1500 भी, ये 1625 मॉडल हो गया। और वही अमेज में क्या किया है कि ये लुमिनस का प्रोडक्ट होने के साथ साथ जो है अमेज एक अलग ब्रांड हो गया है, जो कि आपको स्नाइडर ने इसको जो है एमसीबी दिया हुआ है, इसमें एमसीबी इंक्लूड कर दिया है। ये है आपको 1400 भी 1176 वाट लेगा। और इसमें जो है ऑप्शन दिया हुआ है फ्लैट बैटरी, ट्यूबलर बैटरी और लोकल बैटरी, और यहाँ पर जो है कोई मोड इसमें नहीं दिया हुआ है। ये आपको 120 से लेकर के आपको 260 वोल्ट तक ये चार्जिंग मोड में काम करेगा। ये इसकी लीड हो गई और यहाँ पे ये बैटरी की वायरें हो गई। वायरें तो थोड़ा सा इसका हैवी दिख रहा है।
और वही चीज़ आपको इसमें livfast में क्या किया है कि चार्जिंग सिलेक्शन मोड दिया हुआ है, चार तरह की मोड दिए हुए हैं, लोकल, फ्लैट, एस में फॉर ट्यूबलर बैटरी के लिए। यहाँ जो है लो और हाई और मीडियम का जो है आपको स्विच दिया हुआ है, ये आउटपुट हो गया। इसके जगह पे इसने एमसीबी दिया हुआ है अमेज में, और livfast में एक छोटा सा स्विच दिया हुआ है जो शॉर्ट सर्किट पे, दोनों ही शॉर्ट सर्किट पे काम करते हैं। ये आपको जो है अभी थ्री इयर्स वारंटी में आ रहा है, जो कि को तीन साल के अंदर अगर ख़राब होगी तो आपको जो है फ्री ऑफ कॉस्ट आपको रिपेयर करेगी कंपनी और सर्विस देगी। बैटरी की इसकी जो है दो सौ तीस एच साठ मंथ वारंटी, जो कि अड़तालीस महीना इसमें आपको रिप्लेसमेंट मिलेगा। ये इन्वर्टर और बैटरी दोनों का कॉम्बिनेशन अच्छा है माना जाता है। और इसको भी जो है दो पंद्रह सौ पचहत्तर SINE WAVE ये भी है, ये भी अच्छा खासा लोड लेता है, मार्केट से अच्छे जो है रिव्यू आ रहे हैं। और दो सौ बीस एच की ये बैटरी हो गई, दो सौ बीस एच छाछठ मंथ इसकी वारंटी है, जिसमें ये आपको बयालीस मंथ का रिप्लेसमेंट मिलता है। अब रह गई बात कि इसको जो है इस्तेमाल कैसे करना और कितने लोड के लिए इसको चलाना है। तो जिन भाइयों को अगर ज़्यादा लोड देना है तो आप ये दोनों इन्वर्टर को इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे इस पर जो है अगर एक बार में किसी को जो है छः पंखे अगर चलाने हों, पाँच सात लाइट चलानी हो, टीवी चलाना हो एक साथ में, तो आपको जो है ये आराम से जो है आप चला सकते हैं। इन दोनों पे जो है आप अच्छी तरह से चला सकते हैं उतना लोड। और अब आपको ये जानकारी चाहिए कि कितना अगर छः पंखे चलाते हैं तो कितना बैकअप देगा, तो आप मान के चलिए कि चार घंटे मैक्सिमम जो है आपको एक बार में छः पंखे, एक टीवी और पाँच छः लाइट जो है मैक्सिमम चार घंटे का जो है दोनों ही बैकअप आपको देंगे। अगर जितना ही इन्वर्टर पर अगर आपको आपके यहाँ अगर बिजली की कमी है, बिजली ज़्यादा जाती आती है, बहुत देर तक कटती है, तीन घंटे चार घंटे अगर कटती हैं, तो आप जो है इन्वर्टर पे जितना ही कम लोड देंगे उतना ही जो है बैकअप ज़्यादा मिलेगा। बहुत भाई लोग पूछते हैं कि कितना बैकअप देगा। अरे भाई, आप एक पंखा चलाओगे तो लगभग जो है ये बीस घंटा के करीब चलेगा, ये दोनों पे आप उसी हिसाब से डिवाइड कर लीजिए। बहुत लोग इस चीज़ के बारे में नहीं जानते हैं, हमको कॉल भी करते हैं और मैं उनका जवाब भी देता हूँ। बहुत सारे फ़ोन आते हैं और किसी भी चीज़ की अगर जानकारी भी होती है तो उन लोग हमसे शेयर करते हैं और मुझसे जो है उसके बारे में जानकारी लेते भी हैं। तो अगर आप जो है इस पर और इस पर दोनों पे अगर चाहेंगे, अगर किसी का 750 वाट का मिक्सर है घर में तो भी आप चला सकते हैं, आयरन है तो भी चला सकते हैं। ठंडी के दिन में जो है, चूँकि ये जो है 1200 कुछ वाट लोड लेता है और ये जो है आपको ग्यारह सौ छिहत्तर, ये बारह सौ पचासी, तो आप जो है अगर ठंडी का दिन है तो आप जो है दोनों पे जो है एक हज़ार वाट का इमर्सन रॉड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दस से पंद्रह मिनट आप इस्तेमाल कीजिए, पानी गर्म हो जाएगा।
बाकी जो है आपके सामने है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, मुझे सपोर्ट कीजिए कि और भी मैं आपको अच्छी अच्छी वीडियो बना करके इसके बारे में मैं आपको जानकारी दूं। धन्यवाद। RAJNI ELECTRONICS, station road, Mohania, district Kaimur, Bhabua, Bihar. नमस्कार।